इस वीडियो में सीआरपीएफ कांस्टेबल एग्ज़ाम के लिए हम लोग मैथ के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक बात कहना चाहूँगा कि जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जो पास में बेल आइकन होता है उसको भी ज़रूर दबा लें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज के सेशन में पहला क्वेश्चन है, एक आयताकार पानी की टंकी में पाँच मीटर ऊंची, मतलब जो ऊंचाई है एच बराबर वो है पाँच मीटर और तीन मीटर लंबी, और लंबाई कितनी है एल बराबर तीन मीटर, और चौड़ी है दो मीटर, और वृत्त कितनी है तो ये हो जाएगी दो मीटर। तो इसमें कितने लीटर पानी भरा जा सकता है? देखिए एक आयताकार आपकी पहले तो आप जान लीजिएगा आपकी टंकी जो है वो कैसी है, आयताकार, मतलब घन के आकार की हो जाएगी। और जो घन होगा उसके बाद अगर टंकी का देखा जाए तो ये घनाव की आकृति ले लिया जाएगा क्योंकि उसमें पानी भी भर रहे हैं। ओके, तो घनाभ का आयतन क्या होता है? घनाभ का आयतन ये होता है L B H, L into B into H. अब इसमें वैल्यू को पुट कर देंगे five into three into two, देखिए पाँच तीन पंद्रह और पंद्रह दूनी तीस, तो तीस आपका आ गया। क्या आया? तीस आपका आ गया। अब देखिए एक घन मीटर बराबर क्या होता है, ये आपका जो आया है ये तीस घन मीटर आया, या मीटर क्यूब कह सकते हैं। ओके, क्योंकि आयतन जो होगा वो मीटर क्यूब में हो गया। और अगर हम लोग बात करें एक घन मीटर बराबर क्या होता है, एक घन मीटर बराबर होता है एक हज़ार लीटर, क्योंकि यहाँ पर लीटर जो होगा पानी में, पानी जो भरा जाएगा वो किस में होगा, लीटर में। तो एक घन मीटर किसके बराबर होगा, होगा एक हज़ार लीटर के। तो तीस घन मीटर किसके बराबर होगा, तीस गुणे एक हज़ार, इसमें मल्टीप्लाई कर दिया तो आपका कितना आ जाएगा, option B, option B is right answer. शून्य है तो शून्य क्या है, एक प्राकृत संख्या है, पूर्ण संख्या है, धनात्मक संख्या है कि ऋणात्मक संख्या है? शून्य जो है एक पूर्ण संख्या हो जाएगी, option B is right answer. अगला, यदि किसी संख्या और उसके तीन बटे भाग का अंतर चालीस है तो संख्या ज्ञात कीजिए। सबसे पहले हम संख्या को x मान लेते हैं और संख्या का ही मतलब x का ही तीन बटे पाँच भाग का अंतर, मतलब संख्या का अंतर और संख्या के तीन बटे पाँच का भाग का अंतर कितना दिया हुआ है, चालीस। तो हमें संख्या बतानी है, मतलब x की वैल्यू बतानी है। सॉल्व कर लेते हैं हम लोग। तो यहाँ पर हो जाएगा Five x minus three x, LCM लिया ना पाँच, इसीलिए ये हो जाएगा चालीस। ऊपर कितना हो जाएगा टू एक्स बटे पाँच is equal to चालीस। दो से ये काटेंगे तो कितनी बार जाएगा बीस बार, और बीस पंजे कितना हो जाएगा सौ। तो option C is right answer, सौ आपका आंसर हो जाएगा। अगला है, कोई धन पाँच वर्षों में साधारण वार्षिक ब्याज की दर से दो गुना हो जाता है तो दर कितनी होगी? टाइम तो आपका कितना है, टी बराबर है पाँच वर्ष, और मूलधन आपका पी रहेगा, और कुछ मतलब साधारण वार्षिक ब्याज की दर से दो गुना हो जाता, मतलब पहले मूलधन था फिर मिश्र धन में कन्वर्ट हुआ, कैसे हो गया, मतलब कितना हो गया, दो गुना हो गया मूलधन का, तो टू पी हो जाएगा ए। पी की वैल्यू मतलब मिश्र मूलधन जो है वो पी रहेगा और मिश्र धन आपका दो गुना हो गया। तो दर बतानी, आर की वैल्यू बतानी है। तो देखिए simple interest is equal to क्या होता है, ए माइनस पी होता है। तो सिंपल इंटरेस्ट एक भी होता है, एक और होता है P R T upon hundred, यहाँ पर वैल्यू रख देंगे सभी, और ए की वैल्यू है टू पी और पी है तो आपका यहाँ पर क्या बचा पी। आप डायरेक्ट भी काट सकते हैं, पी से पी काट दीजिएगा। ओके, आर की वैल्यू हमें निकालनी है, टी की वैल्यू है पाँच और बटे में सौ हो जाएगा और बराबर एक। ये काटेंगे पाँच चक्कू पाँच दूनी दस और बीस, तो आर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, बीस परसेंट आ जाएगी। Option D is right answer. Question देख लेते हैं, प्रथम चार अभाज्य संख्याओं का योग क्या होगा। सबसे पहले तो जान लेते हैं अभाज्य संख्याएं क्या होती हैं, जो स्वयं से करती हैं और एक से करती हैं। तो स्टार्टिंग की जो प्रथम की प्रथम चार अभाज्य संख्याएं होंगी वो कौन कौन सी होंगी, दो कामा तीन कामा पाँच कामा सात। ओके, ये प्रथम चार अभाज्य संख्याएं आपकी हो गई। अब इनका योग पूछा जा रहा है तो इनको जोड़ देते हैं, टू प्लस थ्री प्लस पाँच प्लस सात, इनको जोड़ने पर आपका आंसर आ जाएगा सत्रह। Option D is right answer. अगला, एक विद्यालय में सत्तर प्रतिशत लड़के हैं, यदि लड़कियों की संख्या जो है वो है सात सौ छप्पन, तो लड़कों की संख्या कितनी होगी। देखिए किसी भी स्कूल में टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने होते हैं, हंड्रेड प्रतिशत होते हैं। ओके, जिसमें से बॉयज़ की संख्या कितनी है, सत्तर परसेंट, तो गर्ल्स की संख्या कितनी बची, हंड्रेड से सत्तर घटाएंगे तो आपका कितना हो जाएगा, थर्टी परसेंट। और आगे कहता है यदि लड़कियों की संख्या है सात सौ छप्पन, मतलब तीस परसेंट की वैल्यू हमें पता है कितनी है, सात सौ छप्पन, तो एक परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, सात सौ छप्पन बटे तीस। ओके, हमसे लड़कों की संख्या पूछी जा रही है, मतलब सत्तर परसेंट की वैल्यू पूछी जा रही है, तो सत्तर परसेंट is equal to क्या हो जाएगा, सात सौ छप्पन बटे तीस इंटू सत्तर, जीरो से जीरो काटेंगे। अब तीन जो है सात सौ छप्पन से कटेगा, काट के देख सकते हैं आप, तीन दूनी छः, तीन पाँच पंद्रह और तीन दूनी छः, दो सौ बावन आ गया यहाँ पर। तो दो सौ बावन में सात का मल्टीप्लाई करते हैं, दो सौ बावन में सात का मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें क्या मिलता है, सत्रह सौ चौंसठ। तो लड़कों की संख्या कितनी आ जाएगी, ऑप्शन बी सत्रह सौ चौंसठ। अगला है, संजीव पाँच हज़ार रुपये में टीवी सेट खरीदता है, मतलब कॉस्ट प्राइस आपका कितना है, पाँच हज़ार रुपये, और उसे सैंतालीस सौ पचास रुपये में बेच देता है। सेलिंग प्राइस कितना है, एसपी कितना है, चार हज़ार सात सौ पचास। देखिए ख़रीदा पाँच हज़ार में और बेचा है सैंतालीस सौ पचास में, तो घाटा लॉस कितना हो रहा है, लॉस कितना हो रहा है इसको, इसको जो लॉस होगा वो होगा ढाई सौ रुपये का। तो उसे कितने प्रतिशत की हानि होती है, परसेंटेज ऑफ लॉस हमसे पूछा जा रहा है। तो percentage of loss is equal to क्या हो जाएगा, जो लॉस आया उसको ऊपर रखेंगे और बटे में क्या रखा जाएगा, बटे में रखा जाएगा आपका स्टार्टिंग का क्रय मूल्य, क्योंकि लॉस या प्रॉफिट काउंट करते हैं कॉस्ट प्राइस से, तो इसको बटे में पाँच हज़ार रखा। परसेंटेज पूछा जा रहा है तो मल्टीप्लाई हंड्रेड कर देंगे, दो जीरो से दो जीरो काट देंगे, एक जीरो से एक ऊपर वाला जीरो कटा, पाँच से पच्चीस काटेंगे तो लॉस कितना आ रहा है, पाँच परसेंट का। Option D is right answer. अगला देखिए, नब्बे किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जा रही पचहत्तर मीटर लंबी रेलगाड़ी एक बिजली के खंभे को कितनी देर में पार कर लेगी। देखिए यहाँ पर किलोमीटर प्रति घंटा है और आंसर जो दे रहा है आपका सेकंड में दे रहा है, तो आपकी चाल जो है एस बराबर कितनी है, एस बराबर नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा। इसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करते हैं तो नब्बे में देखिए किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए पाँच बटे अठारह का मल्टीप्लाई, तो अठारह पंजे नब्बे, तो यहाँ पर कितनी आ जाएगी चाल, पच्चीस। और पचहत्तर मीटर लंबी रेलगाड़ी है, दूरी डी बराबर आपकी कितनी है, पचहत्तर मीटर। तो टाइम पूछा जा रहा है, टाइम टी बराबर, चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटे समय। चाल कितनी है पच्चीस, दूरी कितनी है पचहत्तर, समय निकालना है टी। यहाँ से पचहत्तर काटेंगे, पच्चीस तिया पचहत्तर, तीन बार, तो टी बराबर आपका क्या आ जाएगा, तीन second. Okay guys, option C is right answer. एक सेकेंड एक मिनट का कौन सा दशमलव है, तो एक सेकेंड एक मिनट का, एक मिनट में कितने सेकेंड होते हैं, साठ, कौन सा दशमलव है, तो दशमलव निकालने के लिए एक में हम लोग साठ का डिवाइड कर देंगे, तो साठ का डिवाइड करने पर हमें क्या मिलेगा value, zero point zero one six. Okay, तो option C is right answer. अगला एक आयत का क्षेत्रफल है दस सौ छप्पन वर्ग मीटर, उसकी चौड़ाई है चौबीस मीटर, तो लंबाई क्या होगी। तो देखिए आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, आयत का लिख लेते हैं, आयत का क्षेत्रफल क्षेत्रफल हमें कितना दिया हुआ है? दस सौ छप्पन वर्ग मीटर। और क्षेत्रफल क्या होता है? लंबाई गुणे चौड़ाई। लंबाई हमें पता नहीं है, लंबाई को लिख लेते हैं लंबाई, चौड़ाई पता है चौबीस मीटर। तो यहाँ से लंबाई निकाल लेते हैं जो कि पूछी जा रही है, तो दस सौ छप्पन में चौबीस का डिवाइड हो जाएगा। इसको काटेंगे तो लंबाई यहाँ से कितनी निकल आएगी? चौवालीस metre. Option C is right answer. तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। Thank you.